नमस्कार दोस्तों, अभी हाल ही में सोशल मीडिया पर एक वीडियो वायरल हुआ है, जिसमें यूपी के बाहुबली पूर्व सांसद रमाकांत यादव कहते हुए नजर आ रहे हैं कि उनके घर पर कुछ बच्चे पूजा पाठ के लिए चंदा मांगने आए, जिन्हें पूर्व सांसद रमाकांत यादव ने चंदा देने से मना कर दिया और बच्चों से कहा कि आप कर्म करो और शिक्षा लो। रमाकांत यादव ने चंदा मांगने आए बच्चों से कहा कि अगर आप पूजा पाठ करते हैं तो उससे कुछ नहीं होने वाला, क्योंकि हमारा भगवान जो है मंदिर में आता है, फेरी करवाता है और चोर सारा सामान लेकर चला जाता है। इसके बाद उसकी रक्षा हमारा संविधान करता है, इसलिए आप लोग कर्म करो और शिक्षा लो। रमाकांत यादव ने उन बच्चों से कहा कि अगर आप लोग शिक्षा लेते हो और परिवार के गरीब हो तो जो भी लाख पचास हजार रुपये शिक्षा में खर्च लगता है हम उसको देने के लिए तैयार हैं और देते हैं। उन बच्चों को रमाकांत यादव ने कहा कि पूजा पाठ के लिए चंदा नहीं देंगे, आप सब पढ़ने वाले बच्चे हैं। सभी को रमाकांत यादव ने एक एक पैंट और शर्ट दिया। रमाकांत यादव ने उन बच्चों से कहा कि आज के बाद यह पूजा पाठ, कांवड़ यात्रा और रामलीला ये सब बंद करो। रमाकांत यादव ने उन बच्चों को समझाते हुए कहा कि भगवान श्री कृष्ण ने कहा है कि कर्म की पूजा करो। रमाकांत यादव ने कहा कि आप अच्छी शिक्षा के लिए पूजा करो, अच्छे अपने बिजनेस के लिए पूजा करो, अपने किताब के लिए पूजा करो और अपने माँ बाप के लिए पूजा करो और समाज में आगे बढ़ो। रमाकांत यादव ने उन बच्चों को खूब समझाया और कहा कि आप शिक्षा लीजिए। जिसके बाद रमाकांत यादव की बात सुनने के बाद चंदा मांगने आए बच्चों ने प्रण लिया कि आज के बाद यह सब बंद, आज के बाद सिर्फ शिक्षा लेंगे और समाज में आगे बढ़ेंगे और लोगों को जागरूक करेंगे कि आप भी शिक्षा लें। रमाकांत यादव की इस पहल से सोशल मीडिया पर उनकी खूब चर्चा हो रही है और उनका वीडियो खूब वायरल हो रहा है। अगर आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो हमारा चैनल सब्सक्राइब कर लें। वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।